नमस्कार, shilpa gupta ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बिल्कुल ऑयल फ्री डिश बनाएंगे जो कि सभी के स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो इसे बनाने के लिए हम एक बॉल सूजी ले लिए हैं। कोई भी सूजी चलेगा, बारीक या मोटा। तो मेजरमेंट से लेना है। तो एक कटोरा हम लिए हैं और इसी कटोरा से सेम हमें पानी लेना है। तो सेम मतलब आटा आपका गीला या सूखा नहीं रहेगा ज़्यादा। तो बस एक कटोरा पानी हम कढ़ाई में डाल देंगे और हाई फ्लेम ही रखेंगे। उसके बाद हम इसमें दो चम्मच के लगभग नमक डाल देंगे। नमक हल्का ही डालेंगे क्योंकि फिर बाद में भी नमक का यूज करेंगे। उसके बाद थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो पानी में उबाल जब आ जाएगा तब हम इसमें धनिया पत्ता डालेंगे। धनिया पत्ता थोड़ा ज़्यादा ही डालिए, बहुत ही टेस्टी लगेगा। उसके बाद हम पूरा सूजी डाल देंगे और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे चलाने टाइम। तो इसे हम अच्छे से मिला लेंगे लो फ्लेम पर। उसके बाद इसे हम ढक करके 20 से 25 मिनट के लिए रख देंगे ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो इसे मिला लिए हैं अच्छे से। तब तक हम फिलिंग का तैयारी कर लेते हैं। तो उसके लिए हम ये चना का दाल है, इसे हम छः सात घंटा पहले भिगोने के लिए रख दिए थे। ये अच्छे से फूल चुका है। तो अब एक मिक्सी जार में हम चना का दाल तीन से चार मुट्ठी डालेंगे। एक ही बार में बहुत ज़्यादा नहीं पीसेंगे। उसके बाद हम इसमें चार हरी मिर्च और दो लाल मिर्च डालेंगे। आपको जैसा तीखा पसंद है उस अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। चार अदरक का टुकड़ा, लहसुन थोड़ा ज़्यादा से, और इसे हम बारीक पीस लेंगे। पानी हल्का सा डालेंगे, बहुत ज़्यादा भी नहीं, या अगर नहीं डालिएगा तो फिर नहीं पिसा पाएगा। तो हमें ये देखिए मोटा पेस्ट चाहिए, बहुत ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए। तो सारा हम पीस के तैयार कर लेंगे। तब तक हमारा आटा भी ठंडा हो चुका है सूजी का। तो इसे एक बॉल में निकाल लेंगे। तो सारा निकाल लेंगे। उसके बाद ज़रूरत के हिसाब से अगर आपको थोड़ा ज़्यादा सख्त लग रहा है तो आप ठंडा पानी मिला करके भी इसे गूँथ सकते हैं। अगर नहीं सॉफ्ट है तो बिना पानी डाले ही गूँथ करके तैयार कर लीजिए। तो हमें हल्का सा सख्त लग रहा है तो हम हल्का हल्का पानी डालेंगे और इसे जिस तरह आप रोटी के लिए आटा गूँथते हैं ठीक उसी तरह हमें गूँथ करके इसे तैयार कर लेना है। बहुत ही आसानी से गूँथा हुआ हो जाता है। तो बस ज़रूरत के हिसाब से हाथ में आप थोड़ा थोड़ा पानी लीजिए।
तो हमारा आटा गूँथ करके तैयार है तो अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो दाल हम पिसा हुआ ले लेंगे, इसमें हम थोड़ा सा जीरा डालेंगे, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। दो चम्मच से थोड़ा ज़्यादा नमक डालेंगे, उसके बाद दो चम्मच के लगभग हल्दी पाउडर डालेंगे, धनिया पत्ता डालेंगे, एक छोटा कटोरा। उसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें बहुत सारा चीज़ देने का ज़रूरत नहीं है, इतना चीज़ काफ़ी है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो अब हमारा दोनों चीज़ रेडी है तो अब हम भरना शुरू करेंगे। तो हाथों में पहले हम पानी लगा लेंगे। तेल लगाने का कोई ज़रूरत नहीं है, पानी से भी इसमें हो जाता है, क्योंकि हमें तेल का ज़रूरत तो है ही नहीं। तो एक छोटा सा लोई बना लेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग छोटा बड़ा जैसा बनाना चाहते हैं उस तरह बना सकते हैं, पर हम छोटा ही बनाएँगे। तो जिस तरह लिट्टी भरते हैं इस तरह बनाने से बहुत ही जल्दी बन कर के तैयार हो जाता है। तो बस इसी तरह करके दाल को हम भर देंगे। दाल बहुत ज़्यादा भी नहीं दे, नहीं तो फिर पानी में बॉयल करने टाइम फट जाएगा। तो दाल थोड़ा डाल दिए, उसके बाद हम दोनों तरफ से इस तरह से चिपका देंगे। तो आसानी से चिपक जाता है एक दूसरे में लेयर में। और अब हम, अगर आप डिज़ाइन बनाना चाहते हैं तो थोड़ा-थोड़ा इस तरह से हाथों से बीच-बीच में कर दीजिए, नहीं तो आप ऐसे भी रख सकते हैं। तो इसी तरह हम सारा बना करके तैयार कर लेंगे। और तो जब तक बना रहे हैं तब तक हम गैस चूल्हा पे पानी भी कढ़ाई में डाल के उबलने के लिए रख देंगे, ताकि जब तक बने तब तक हमारा पानी भी उबल जाए। तो बस सेम प्रोसेस इसी तरह हम लिट्टी के तरह करेंगे और दाल भर करके इस तरह से दोनों तरफ से चिपका देंगे। और हल्का हल्का डिज़ाइन बनाने के बाद तो बस बहुत ही आसान है। तो अब हमारा इधर पानी भी उबल चुका है, तो एक एक करके हम डाल देंगे और गैस का फ्लेम हाई ही रहने देंगे ताकि पानी का उबाल कम ना हो। हाई फ्लेम पर ही सारा डाल देंगे और इसे हम पंद्रह मिनट काफ़ी है पकने के लिए, तो पंद्रह मिनट तक बॉयल करेंगे। और इसका एक साइन ये भी है कि जब ये हो जाता है तो ऊपर आ जाता है हल्का होने की वजह से। तो दाल जब आप मिलाते हैं तो दाल थोड़ा ज़्यादा फेंटिए तो बहुत ही बीच में हल्का बनेगा। तो अब हमारा पंद्रह मिनट बाद हो चुका है, तो सारा निकाल लेंगे। उसके बाद इसी सेम प्रोसेस में हम इसी पानी में और भी डाल देंगे। अगर आपको पानी कम लगे तो थोड़ा डाल सकते हैं, अगर नहीं लगे तो उसी उबलते हुए पानी में सारा डाल के निकाल लेंगे।
तो अब हमारा तैयार हो चुका है सर्व करने के लिए। ये गर्म गर्म तो अच्छा लगता ही है, ठंडा होने के बाद भी बहुत टेस्टी लगता है। तो इसे हम धनिया की चटनी के साथ सर्व करेंगे, बहुत ही टेस्टी लगता है। या बादाम की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए ये कितना हल्का बना है। ये डिपेंड करता है आप आटा भी अच्छे से गूँथे गर्म पानी में, और दाल को जब पीसते हैं तो बहुत अच्छे से फेंटे तो बीच में बिल्कुल भी टाइट नहीं रहेगा। तो आप इंजॉय कीजिए धनिया की चटनी के साथ। तो वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक एंजॉय कीजिए zero oil recipe. Thank you for watching.